नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood Dome पर। तो जिस तरह से यहाँ पूरा साल यानी कि 2022 बॉलीवुड के लिए कुछ खास नहीं रहा है फिल्मों के लिए, मतलब बॉलीवुड की जितनी भी फिल्में इस साल में आई वहाँ सिर्फ आई गई कह सकते हैं। उन्होंने बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल करके दिखाया नहीं है। हालांकि इसमें कुछ एक चुनिंदा फिल्में हैं जिनके लिए कि हम ये बात नहीं बोल सकते कि जिसमें कि भूल भुलैया टू और कश्मीर फाइल्स का नाम सबसे ऊपर आता है। हालांकि ब्रह्मास्त्र ने भी उससे उम्मीद नहीं थी, लेकिन उसने अच्छा खासा कारोबार करके दिखाया है। वहीं साथ में ये साल बॉलीवुड के लिए शादियों के लिए भी काफ़ी चर्चा में रहा था। बॉलीवुड में इस बार कई शादियां हुई और शादियों का सिलसिला अभी भी थम नहीं रहा। अभी हाल ही में ताज़ा ताज़ा अली और ऋचा चड्ढा ने शादी की है और उन दोनों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रही है। अगर सबसे ज़्यादा चर्चाओं की बात करें तो सबसे ज़्यादा चर्चा में रही थी इस बार बॉलीवुड की स्टार कपल आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की शादी। ये शादी इसीलिए चर्चा में रही थी क्योंकि इस शादी की टाइमिंग ऐसी थी कि उसी टाइम पर ब्रह्मास्त्र चर्चाओं में थी और कहा यह जा रहा था कि ये एक प्रमोशन के तौर पर शादी की जा रही, जो कि बात कहीं से कहीं तक हजम हो नहीं रही थी, लेकिन फिर भी कहा जा रहा था। उनको हम अफवाहें बोल सकते हैं या फिर कुछ आर्टिकल ऐसे निकलकर सामने आ रहे थे। फिर जबकि वो शादी हो गई और शादी के दो महीने बाद जब आलिया भट्ट ने अपनी प्रेगनेंसी अनाउंस की, तब ये कहा गया कि क्या प्रेगनेंसी की वजह से शादी की गई है या शादी की वजह से प्रेगनेंसी हुई है। खैर हालांकि जो भी हो, ये शादी काफ़ी चर्चाओं में रही और आलिया भट्ट की प्रेगनेंसी भी काफ़ी चर्चाओं में रही। साथ ही साथ ब्रह्मास्त्र ने भी अच्छा कारोबार करके दिखाया है। लेकिन अब जो खबर निकल कर आ रही है वो कॉलीवुड से निकल कर आ रही है। कॉलीवुड की सुपरस्टार कही जाने वाली Nayanthara ने भी इसी साल शादी की है। उन्होंने शादी की है vignesh shivan से, जो कि एक फिल्म मेकर है। ये दोनों इसी साल नौ जून के दिन शादी के बंधनों में बंधे हैं और इस स्टार कपल की शादी की तस्वीरें भी काफ़ी वायरल हुई थी। शादी के वक्त पे ये दोनों स्टार कपल भी काफ़ी खुश नजर आ रहे थे और इन दोनों की शादी भी काफ़ी चर्चाओं में रही थी। अब गुड News ये निकल कर आ रही है कि Nayanthara ने अभी अभी अपने इंस्टाग्राम पर दो तस्वीरें शेयर की है, जिसमें कि ये स्टार कपल स्टार कपल बच्चों के पैरों के साथ में खेलते हुए और उन्हें चूमते हुए नजर आ रहे हैं। अभी फिलहाल महज इनकी शादी को सिर्फ चार महीने हुए हैं और चार महीने के बाद ये गुड News निकलकर सामने आ रही है। Nayanthara ने दो बच्चों, जुड़वा बच्चों को जन्म दिया है और उनके नाम Uyir और Ulagam रखा गया है। तो जहां स्टार कपल के बच्चों की तस्वीरें इंटरनेट पर वायरल हो रही है, तो इनके प्रशंसक इनकी प्रशंसा भी कर रहे हैं, आलोचक इनकी आलोचना भी कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि शादी के सिर्फ महज चार महीने बाद ही बच्चे हो गए, तो, तो यहाँ भी वही कहानी आती है कि क्या शादी की वजह से बच्चे हुए या बच्चों की वजह से शादी हुई है। तो दोस्तों आपकी जो भी हो रहा है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।